Hello and welcome everyone, welcome back to Success Guru channel. तो आज है ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल और आज के सारे Current Affairs करेंगे हम वन बाय वन। और उससे पहले आज का थॉट जान लेते हैं। थॉट है आज का, don't wait, right time will never come. तो इससे यही लेसन है कि किसी अच्छे टाइम की प्रतीक्षा मत करें और शुरू कर दे जो भी आपके गोल्स हैं, ड्रीम्स हैं, उनके लिए काम करना, क्योंकि सही समय कभी नहीं आता, हमें बनाना पड़ता है। देरी ना करते हुए शुरू करते हैं आज ट्वेंटी नाइन्थ अप्रैल के Current Affairs। और फर्स्ट Current Affairs आपकी स्क्रीन पर ही है, जो है from April twenty twenty which country will not impose the death penalty on minors who committed crimes. इसी महीने से कौन से देश ने फैसला लिया है कि अब वो माइनर्स, माइनर्स मीन्स जो एडल्ट नहीं है, अभी एटीन से नीचे हैं, उनको क्राइम्स करने के लिए, अ, मौत की सज़ा नहीं देगा। चार ऑप्शन है आपके सामने और इसका सही उत्तर है B, Saudi Arabia. Saudi Arabia country है, ये वर्ल्ड मैप में मैंने आपको दिखा दिया है। इसने अभी अभी ये फैसला लिया है और इसने फैसला अपनी मर्जी से ही नहीं लिया है। एमनेस्टी इंटरनेशनल, आपने ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सुना होगा। Amnesty International basically human rights की एक ऑर्गेनाइजेशन है जो पूरे वर्ल्ड में ह्यूमन राइट्स की चीज़ों को ध्यान में रखती है और देशों को उसका पालन करने में, अ, जोर लगाती है। तो ये बेसिकली एमनेस्टी ऑर्गेनाइजेशन है लंदन बेस, यूके में नाइनटीन सिक्सटी वन में इसकी स्थापना हुई थी और इसका हेडक्वार्टर भी लंदन में। थोड़ा पढ़ लेते हैं इसके बारे में डिटेल में। Saudi Arabia has ended the death penalty for crimes committed by minors after effectively abolishing flogging as the kingdom seeks to blunt criticism over its human rights record. Actually Saudi Arabia को आपको पता ही होगा, ये डेथ पेनल्टीज काफ़ी ज़्यादा देते थे, तो इनका ह्यूमन राइट रिकॉर्ड ख़राब हो गया था, तो एमनेस्टी ने इनको कहा कि आप ये बंद कीजिए। Saudi Arabia executed at least one eighty seven people in two thousand nineteen. आप देख लीजिए पिछले ही साल इन्होंने दो एक सौ सतासी लोगों को डेथ पेनल्टी दी है, एग्जीक्यूट किया है। तो सऊदी अरेबिया है तो सऊदी अरेबिया की कैपिटल है रियाद, सऊदी अरेबिया की करेंसी है रियाल। ये भी चीज़ें आप माइंड में रखिएगा। बढ़ते हैं हम अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो है the C M of which state has banned all public gathering till thirtieth June due to Covid nineteen. हमें बताना है कि भारत के किस राज्य के चीफ मिनिस्टर ने Corona के चलते तीस जून तक किसी भी तरह की पब्लिक गैदरिंग करने से मना किया है। कोई भी शादी विवाह समारोह फंक्शन मीटिंग कुछ भी करना उसने बैन कर दिया है Corona के चलते। काफ़ी ही मतलब ये संकट भरा समय है, लेकिन इसका प्रोटेक्शन यही है। तो ये किया है हमारे बी ऑप्शन उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर ने। अब कोई मुझे बताएगा उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है हमारे? उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं हमारे मिस्टर योगी आदित्यनाथ। कौन है? योगी आदित्यनाथ।
और वहाँ के गवर्नर बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं हम, आनंदीबेन पटेल। थोड़ी और डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं उत्तर प्रदेश के बारे में। उत्तर प्रदेश का स्टेट एनिमल है बारासिंगा, स्टेट बर्ड है सेरस क्रोन, जिसे हिंदी में हम क्रौंच भी कहते हैं। नेशनल पार्क और डैम जरूर याद रखिएगा। नेशनल पार्क है दुधवा नेशनल पार्क, बहुत बार स्टेट एग्जाम में पूछा जाता है, बहुत बार और रिपीट में पूछा जाता है, तो माइंड में इसे बिठा लीजिए। डैम है वहाँ का गोविंद वल्लभ पंत डैम, जो है किस रिवर पे? रिहांद रिवर पे। सीएम योगी आदित्यनाथ बता दिया, गवर्नर आनंदीबेन पटेल, और ये भारत के मैप में है उत्तर प्रदेश। तो ये सब चीज़ें आपको जनरल नॉलेज के लिए Static GK की तरह काम करेंगी, ये भी माइंड में रखिएगा। बढ़ते हम अपने आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे, जो है the education minister of which state has launched an Hindi medium app named Sampark Baithak. हमें बताना है किस राज्य के शिक्षा मंत्री ने हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए एक ऐप लॉन्च की है जिसका नाम है संपर्क बैठक। अब ये इस बैठक में बेसिकली संपर्क बैठक ऐप होगा क्या, इसमें ऑलमोस्ट इन्होंने प्राइमरी स्कूल के बच्चों के लिए 500 वीडियोस डाली हैं और ई बुक्स भी डाली हैं। वो क्या होगा, बच्चे घर बैठे अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर सकेंगे अपने सिलेबस के हिसाब से। बहुत सारी ऐप्स आई हैं, लेकिन ये है बेसिकली ये मेजरली हिंदी मीडियम बच्चों के लिए है, इसलिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। और ये किस राज्य ने लाई है? ये लाई है हरियाणा राज्य ने ये ऐप लॉन्च की है। अब ये हरियाणा के शिक्षा मंत्री क्या कौन है और हरियाणा के बारे में डिटेल में हम पढ़ लेते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड में। जो है हरियाणा के शिक्षा मंत्री कंवर पाल ने, किसने? कंवर पाल ने स्टूडेंट्स के लिए संपर्क बैठक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। ये ऐप हरियाणा के प्राइमरी स्कूलों में पढ़ रहे बच्चों के लिए है। हरियाणा के बारे में डिटेल में पढ़े हैं तो हरियाणा की राजधानी है चंडीगढ़, आप सबको पता है। हरियाणा के सीएम हैं मनोहर लाल खट्टर और वहाँ के गवर्नर हैं सत्यदेव नारायण आर्य। कौन है? सत्यदेव नारायण आर्य। हरियाणा का स्टेट एनिमल जान लें तो ब्लैक बक, जो पंजाब का भी है। स्टेट बर्ड है ब्लैक फ्रैंकोलिन। नेशनल पार्क जरूर याद रखिएगा, दो ही हैं लेकिन दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। कालेसर है national park, Sultanpur national park, और वहाँ के dam Kaushalya dam and Otu dam. ठीक है, कौशल्या डैम है जो ये है यमुना नदी पे, ओटू डैम है घग्गर नदी पे। किस पे? घग्गर। ये चीज़ें आप माइंड में बिठा लीजिए। Let's move to our next question which is India has gifted one lakh of hydroxychloroquine tablets and fifty thousand surgical gloves to which country. ये एंड गलती से गलत लिख दिया गया। हमने बताना है कि भारत ने किस देश को, हमारे किस पड़ोसी देश को एक लाख हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन टैबलेट गिफ्ट की हैं और पचास हज़ार सर्जिकल ग्लव्स गिफ्ट किए हैं। बहुत ही अच्छा ये एक तरह का गेस्चर है पड़ोसी देश के लिए। और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन आपको पता है एंटी मलेरियन ड्रग है। यूएस ने भी हमें हमसे माना था, मांगा था स्ट्रिक्टली, बिकॉज ये इंडिया में ही सबसे ज़्यादा बनता है नाइनटीन फिफ्टी के बाद से, और ये Corona को कंट्रोल करने में काफ़ी हेल्प कर रहा है। तो ये एंटी मलेरियन ड्रग है और फिफ्टी थाउजेंड सर्जिकल ग्लव्स भी दिए हैं। तो किस पड़ोसी देश को दिए हैं? चार ऑप्शन आपके सामने हैं और इसका सही उत्तर है बांग्लादेश। किसको दिए हैं? बांग्लादेश। बांग्लादेश के बारे में भी थोड़ा डिटेल में पढ़ लेते हैं।
बांग्लादेश को अभी अभी दिए हैं। तो ये देखो आपको मैप में बांग्लादेश दिख रहा है, वर्ल्ड मैप में ये है बांग्लादेश, भारत का बिल्कुल पड़ोसी राज्य है। इसके बारे में एक और फैक्ट बताता हूँ, भारत की सबसे बड़ी सीमा, इंटरनेशनल सीमा या बाउंड्री कह लें तो वो बांग्लादेश की ही सबसे ज़्यादा है। जी हाँ, लगता नहीं है बट ये बांग्लादेश की ही, क्योंकि बांग्लादेश घिरा हुआ है चारों तरफ से भारत से, और इसकी सीमा सबसे ज़्यादा, ये क्वेश्चन भी बनता है। तो अब पढ़ते हैं हम, India's high commissioner to Bangladesh कौन है? मतलब इंडिया का हाई कमिश्नर जो बांग्लादेश में है उनका नाम क्या है? रीवा गांगुली दास, ठीक है। और बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी है टका। वहाँ के प्रेसिडेंट हैं करंट अब्दुल हामिद। कौन है? अब्दुल हामिद, याद रखने हैं ये चीज़ें। और पीएम है शेख हसीना। तो ये सारे एक्स्ट्रा फैक्ट्स आपको बांग्लादेश से भी याद रखने हैं, इससे आपका बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट होगा। आप डेली के अगर पंद्रह मिनट इस सेशन को दे रहे हैं, मैं आपको बार बार कह रहा हूँ, क्योंकि जब आपका कोई भी एग्ज़ाम आएगा और आप रिवाइज़ करोगे तब आपको इसका बेनिफिट खुद ब खुद पता लग जाएगा। I know मेरे कहने से आपको पता कम लगेगा, आप इम्प्लीमेंट नहीं करोगे जब तक आप पे नहीं बीतेगी, बट I wish कि आप सब अपने दिन में एक बार इस वीडियो को देखें, अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखें। Let's move to our next question which is under the YSR zero interest loan amount scheme how many rupees have been credited to 8.78 lakhs SHG. YS zero interest loan scheme है कोई, उसके चलते हमें बताना है कितने रुपए क्रेडिट किए गए हैं 8.78 लाख एसएचजी को। अब एसएचजी क्या है ये आपने सुना होगा प्रोबेबली, इसका मतलब है सेल्फ हेल्प ग्रुप। क्या है? Self help group. ये एक्चुअली क्या होता है, भारत के हर विलेज में, छोटे कस्बे में महिलाओं ने, ज़्यादातर महिलाओं ने या आदमियों ने, आपने सुना होगा कमेटी डाली होती है। कमेटी सुना है ना, मतलब आ, हमारी गली में ही हमारे पेरेंट्स भी ऑलमोस्ट करते हैं, अपने अपने फ्रेंड सर्कल हो गया, पाँच पाँच हज़ार हर महीने करवा लिया जमा, और किसी को चाहिए होते हैं तो उसको इकट्ठा दे दिया एज अ कमेटी। तो ये फाइनेंशियली एक दूसरे को सेल्फ हेल्प ग्रुप हेल्प करते हैं। सो तो ये आजकल तो सोशल वर्क भी बहुत करते हैं। तो उनके लिए Y S I zero scheme. अब पहले तो आप ये याद रखना, वाई एस आई जिस भी स्कीम में आ जाए, सॉरी वाई एस आई जिस भी स्कीम में आ जाए वो आंध्र प्रदेश की स्कीम है। कहाँ की है? आंध्र प्रदेश की। एक मो स्कीम होता है, मो स्कीम जहाँ भी आ जाए वो होता है उड़ीसा की, और वाई एस आर जहाँ भी आ जाए वो होती है आंध्र प्रदेश की, क्योंकि वाई एस आर जगन मोहन रेड्डी हमारे सी एम है आंध्र प्रदेश के, ठीक है। तो अब ये क्या है कि इन्होंने क्या किया है, इन्होंने 8.78 सेल्फ हेल्प ग्रुप जिसमें मिला के ऑलमोस्ट 90 लाख वर्कर्स थे, 90 लाख वुमेन्स थी, महिलाएं थी और आदमी थे, उनको ज़ीरो इंटरेस्ट पे लोन मुहैया करवाने के लिए दिया है। हर इंसान को ऑलमोस्ट 20 से 40 हज़ार की रकम दी गई है।
और कितना क्रेडिट कर चुके हैं अब तक वो? सी ऑप्शन 1400 करोड़ की अमाउंट वो अभी तक क्रेडिट कर चुके हैं। तो ये वाई एस आर स्कीम है जो जिस पे कोई भी लोन नहीं लगेगा सेल्फ हेल्प ग्रुप्स को, ठीक है। तो अब ये आंध्र प्रदेश है, आंध्र प्रदेश के बारे में मैंने आपको बताया। आंध्र प्रदेश की कैपिटल है अमरावती, वहाँ के सीएम है वाई एस आर जगनमोहन रेड्डी और वहाँ के गवर्नर है विश्वभूषण हरिचंद्रन। कौन है? विश्वभूषण हरिचंद्रन। तो ये सब चीज़ें आपको माइंड में रखनी है। Let's move to our next question which is who has been appointed as America's next envoy to the OECD? OECD क्या है? आपके सामने फुल फॉर्म भी लिखी हुई है, organisation for economic cooperation and development. क्या है? Organisation for economic cooperation and development. अब एनवॉय क्या होता है? एनवॉय होता है राजदूत। तो हमें बताना है कि अमेरिका का अगला राजदूत OECD में कौन बना है। चार ऑप्शन आपके सामने हैं और ये तस्वीर है। तो ये तस्वीर है मनीषा सिंह जी की। किसकी? मनीषा सिंह इसका राइट आंसर है। मनीषा सिंह अभी अभी अमेरिका में राजदूत बनी है OECD का। OECD क्या है? Organisation for economic cooperation and development. इसके बारे में थोड़ा हम ज़्यादा डिटेल में पढ़ लेते हैं, लेकिन उससे पहले आपको मनीषा सिंह का नाम याद रखना है ज़रूरी, ठीक है। तो OECD क्या है? OECD है the organisation for economic cooperation and development is an intergovernmental economic organisation with 36 member countries founded in 1961। कब फाउंड हुई थी? 1961 में। और इसका मेन काम क्या है? इसका मेन का सॉरी हाँ तो इसका मेन काम है to stimulate economic progress and world trade, ठीक है। मतलब पूरे वर्ल्ड में इकोनॉमी को इम्प्रूव करते रहना और वर्ल्ड में व्यापार को स्टिमुलेट करना इसका मेन मोटिव है। 1961 में इसकी स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है पेरिस फ्रांस में और ये फाउंड हुई थी। ये ये सब चीज़ें आपको माइंड में रखनी है। Let's move to our next question which is the CM of which state has announced an ex gratia of 15 lakh rupees to the family member of journalist who died due to COVID-19. हमें बताना है किस राज्य के चीफ मिनिस्टर ने 15 लाख रुपए की सहायता राशि देने का फैसला लिया है जर्नलिस्ट को, पत्रकार को, जिनकी मृत्यु Covid नाइन्टीन के चलती हो रही है। आपको पता है पत्रकार अपने अपने घरों में Lockdown नहीं है, वो हर जगह की हमें न्यूज़ ला के दे रहे हैं, रिपोर्ट्स कर रहे हैं, तो बहुत साहसी काम कर रहे हैं और बहुत ही इसेंशियल काम कर रहे हैं वो हम लोगों के लिए। और अगर उनका Corona से निधन हो रहा है तो काफ़ी ये दुख की बात है। इसलिए सीएम ने फैसला लिया है हमारे नीचे दिए गए में से राज्य में से कि उनको भी अब 15 लाख रुपए की सहायता राशि दी जाएगी। इससे पहले इसी स्टेट के राज्य ने फैसला किया था 50 लाख रुपए की सहायता राशि अगर कोई भी मेडिकल हेल्थ केयर का बंदा, डॉक्टर या नर्सिस का देहांत होता है Covid के चलते, 50 लाख की सहायता देंगे वो। तो इसका सही उत्तर है उड़ीसा, बी ऑप्शन उड़ीसा। अब ये उड़ीसा के ही सीएम हैं नवीन पटनायक, इन्होंने ही अभी अभी ये फैसला लिया है। तो उड़ीसा है तो उड़ीसा के बारे में हम बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, फिर कर लेते हैं। उड़ीसा की कैपिटल है भुवनेश्वर, वहाँ के सीएम हैं ये, इनका नाम है नवीन पटनायक। क्या है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर हैं गणेशी लाल। क्या है? गणेशी लाल। और उड़ीसा के बारे में अगर हमें और पढ़ना है तो नेशनल पार्क आपको याद रखना है भीतरकनिका नेशनल पार्क। और अगर डैम याद रखना है तो सबको पता है हीराकुद डैम, जो कि महानदी पे है ये। तो उड़ीसा के बारे में आपको इतनी डिटेल सबको याद रखनी है। बढ़ते हम आज के नेक्स्ट क्वेश्चन पे। गाइज अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है तो प्लीज़ प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम, हमें मोटिवेशन मिलती है, खुशी होती है, आप भी समझेंगे। प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें। आठवां क्वेश्चन है आज का, which country has informed India that exercise pitch black has been postponed due to COVID nineteen. Very important question. इससे बहुत सारे क्वेश्चन निकलते हैं। सबसे पहले तो पिच ब्लैक एक्स युद्ध अभ्यास होता किन किन देशों के बीच में है, इस बार कहाँ होना था और अब पोस्टपोन हो गया है। अब ये तो हमें पता क्वेश्चन से लग रहा है, होना तो इंडिया के साथ था, अब किस कंट्री का होना था। चार ऑप्शन है आपके सामने, इसका सही उत्तर है ऑस्ट्रेलिया। पिच ब्लैक होता है ऑस्ट्रेलिया और इंडिया में युद्ध अभ्यास। ये इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के एयरफोर्स के बीच में मिलिट्री एक्सरसाइज होती है। किसमें? एयरफोर्स में, ये याद रखिएगा। तो ये होती हमेशा ऑस्ट्रेलिया में है और इस बार ये Corona के चलते पोस्टपोन हो गई है। तो ऑस्ट्रेलिया मैंने वर्ल्ड मैप में आपको दिखा दिया है। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबेरा, ऑस्ट्रेलिया के करेंसी है ऑस्ट्रेलियन डॉलर और ऑस्ट्रेलिया के करंट पीएम है स्कॉट मॉरिसन। कौन है? Scott Morrison. तो ये आप माइंड में रखिएगा, पिच ब्लैक एक्सरसाइज इंडिया और ऑस्ट्रेलिया में होती है, ठीक है। एक्स्ट्रा फैक्ट्स भी माइंड में रखिएगा। Let's move to our next question which is in April who among the following has been banned for three years due to corruption charge. नीचे दिए गए चार क्रिकेटर्स में से हमें बताना है किसको तीन साल के लिए बैन कर दिया गया है किसी भी तरह के क्रिकेट से, क्योंकि उन पे करप्शन पे चार्ज, करप्शन के चार्जेस लगे हैं, ठीक है। तो चार ऑप्शन जो आपके सामने हैं वो है उमर अकमल, शोएब मलिक, उमर गुल, अहमद शहजाद। ये सभी पाकिस्तान क्रिकेट टीम के खिलाड़ी हैं और अभी-अभी उमर अकमल पे बैन लगा है तीन साल का। इन पे इल्ज़ाम लगा है कि इनको फिक्सर होते हैं जो मैच फिक्सिंग करते हैं, उन्होंने अप्रोच किया लेकिन इन्होंने अपने बोर्ड को बताया नहीं, अपने ऑफिसर्स को, सीनियर्स को बताया नहीं, इन्फॉर्म नहीं किया, इसलिए इनको तीन साल के लिए अब किसी भी तरह की क्रिकेट से बैन कर दिया गया है। अब ये पाकिस्तान कहते हैं, पाकिस्तान के बारे में हमने कल ही डिस्कस किया है। कैपिटल है इस्लामाबाद, पीएम है इमरान खान और प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी, ठीक है। तो ये चीज़ें आप आई होप आप रिवाइज कर रहे होंगे साथ साथ, सो that आपको भूले ना। And next question is when is the world safety and health at work day observed. किसी भी अप, अपनी जॉब पे सेफ्टी और हेल्थ का ध्यान रखने वाला दिन <clears throat> कब ऑब्जर्व किया जाता है पूरी दुनिया में।
चार ऑप्शन है आपके सामने और इसका सही उत्तर है ट्वेंटी एट्थ अप्रैल। क्या है? ट्वेंटी एट्थ अप्रैल को हर साल हम इन, इस दिन को ऑब्जर्व करते हैं world safety and health at work. तो ये मनाया किसके जाता है? आईएलओ के द्वारा। आईएलओ क्या है? इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन। क्या है? लेबर ऑर्गेनाइजेशन। ये पूरे विश्व में जितने भी वर्कर्स हैं, जितने भी जॉब वाले लोग हैं, जितने भी मजदूर हैं, लेबर है, उन सबको, उन सब के राइट्स और उन सब की सेफ्टी का ध्यान रखती है, नॉर्म्स बनाती है, गाइडलाइंस बनाती है। आईएलओ की स्थापना 1919 में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है जनेवा, जो कि स्विट्ज़रलैंड में है। और इस साल का हमें थीम जरूर याद रखना है, क्वेश्चन बनते हैं थीम पे। थीम है इस दिन का स्टॉप द पैंडेमिक। क्या है? स्टॉप द पैंडेमिक. ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको ये क्वेश्चन समझ आ गया हो। तो फ्रेंड्स ये थे आज के 10 most important question current affairs के। डेली दीजिए, आपको इसका बेनिफिट पता लग जाएगा। मही-, महीना ख़त्म होने ही वाला है, एंड में हम रिवाइज भी करेंगे और दिनों दिन वाली जितने भी इंपॉर्टेंट दिन हैं उनकी अलग वीडियो भी बनाएंगे। कल का क्वेश्चन आपसे मैंने पूछा था आ, मलेरिया वाले मॉस्किटो का नाम, तो बहुत सारे लोगों ने सही उत्तर दिया है एनोफिलिस फीमेल मॉस्किटो। और सबसे पहले इसका आंसर दिया है सीमा जी ने। And Seema ji thank you, and जुड़े रहिए इसी तरह से। और आज का क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पे, हमें बताना है कि अकबर के जो फेमस रिवेन्यू मिनिस्टर थे उनका नाम क्या है। Name the Akbar's famous revenue minister. Please comment box में इसका आंसर दीजिएगा, अगर आता है तो भी दीजिएगा, नहीं आता है तो सर्च करके दीजिएगा। आई एश्योर यू कि आप भूलेंगे नहीं है इस क्वेश्चन को कभी लाइफ में, क्योंकि ये आप खुद सर्च करेंगे। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you so much for giving your time and thanks for watching guys. Have a nice day, be safe.